हेलो फ्रेंड्स, आज की यह वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है क्योंकि इसमें होने वाला है कुछ बड़ा धमाका और खुलने वाले हैं रसगुल्ले बनाने के सभी राज जो आपको आज तक किसी ने नहीं बताया होगा। हर tips और tricks सीखिए डायरेक्ट Halwai से ही। तो चलिए वीडियो देखते हैं और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें।
Hello and welcome to Manisha's food studio. जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं यहाँ पे खड़ी हूँ। एक्चुअली यहाँ पे हमारे घर में एक फंक्शन हो रहा है और उसमें हमने हलवाइयों को बुलाकर खाना बनवा रहे हैं। तो उसी में एक प्रोसेस है, वो है rasgulla बनाने का। तो hello and welcome to Manisha's food studio.
देखिए ये देखिए मेरा भी लीजिए हम लोग घर का खुद ही करते हैं।
हाँ, आप आप देख सकते हैं कि ये मेरी ननद है।
खुद का पैसा बचा रहे
हाँ, ये ननद है। ये हमारी जो ये जो आप देखें, ये हमारी बड़ी सास है और ये सारे काम करने वाले यहाँ पे जो कुक हैं, उनकी जो टीम है वो टीम पार्टी है। और आप देख पा रहे हैं कि ये जो मेरी सास है और ये मेरी ननद है, दोनों की मस्ती चल रही है, दोनों बहुत मजाक कर रहे हैं और सीख भी रहे हैं शायद काम करना, यहाँ पे rasgulla बनाना सीख रहे हैं। तो देखिए इनकी मस्ती दिखा रही हूँ, ये देखिए, ये है मेरी सासू माँ।
हाय करो हाय करो।
<laughs> हेलो, यस, चलिए अब आगे का प्रोसेस आपको दिखाती हूँ।
रसगुल्ले बनाने का जो पहला प्रोसेस है वो है उसकी चाशनी बनाना, यानी कि शुगर सिरप बनाना। तो यहाँ पर बहुत बड़े पैमाने पर यानी कि बहुत बड़ी क्वांटिटी में रसगुल्ले बनाए जा रहे हैं। तो इसके लिए चीनी ली जा रही है और ये है देखिए आपके सामने ही ये पूरा बैग खुला है और ये है 50 किलो चीनी, यानी 50 किलोग्राम चीनी, और ये बड़े से देग में इस तरह से पलट दिया जा रहा है। अब इसमें मिलाई जा रही है पानी और ये पानी होगा, अभी इसमें 30 लीटर पानी डालेंगे, लेकिन जितना पानी होता है उतनी ही चीनी होती है, तो इसीलिए 20 लीटर जो पानी होगा वो हम बाद में डालेंगे। और ये देखिए, ये मैल को काटने के लिए यानी चीनी की चाशनी जब बनती है तो उसमें ऊपर जो स्कम आता है उसको निकालने के लिए दूध डाला गया है। और देखिए इतने बड़े देग को उठाने के लिए ये दो लोगों ने मिलकर इसे चूल्हे पे चढ़ाया है। और इस चूल्हे में अभी जो आंच हाई फ्लेम पर शुरू हुई है, अब से लेके पूरे थ्रू आउट प्रोसेस ये तेज़ आंच ही जलती रहेगी, बिल्कुल तेज़ आंच। इसे सिम पर या मीडियम हीट पर नहीं किया जाएगा, ये तेज़ आंच पर ही रसगुल्ले बनाए जाते हैं। ये हमें जो पूरे रसगुल्ले बनाने वाली टीम ने ही बताया था और आप देखते भी रहेंगे, वीडियो में मैं दिखाती जाऊंगी। ये देखिए ऊपर जो आप मैल देख रहे हैं, ये चीनी और पानी मिलाने के बाद इस तरह से ये मैल इकट्ठा हो जाता है। ये देखिए उस मैल को काटने के लिए ये दूसरी बार उसमें दूध मिलाया जा रहा है।
अच्छा,
दूध और पानी को मिलाकर डाला जा रहा है।
अच्छा,
इस तरह से पानी का भी बैलेंस कर रहे हैं।
ये देखिए, ये जो झाग है ना, यही मैल है, इसे स्कम कहते हैं ऊपर, और इसे एक डेढ़ घंटे तक इस प्रोसेस को करते हुए निकालना होता है। ये देखिए, ये बिल्कुल इसे कंटिन्यूसली एक से डेढ़ घंटे तक चलाते हुए 50 किलो चीनी और लगभग 30-40 लीटर पानी है, और बाकी पानी बीच-बीच में मैं दिखाऊंगी ये डालते रहेंगे। जैसे अभी देखिए, ये दूध को पानी में मिलाकर एक जग डाला, इस तरह से 2 लीटर 3 लीटर करके पानी ये लोग डालते रहेंगे ताकि पानी जो है बिल्कुल बैलेंस रहे, यानी इतनी देर उबलने के बाद भी पानी कम ना हो। ये देखिए, अब चीनी थोड़ी-थोड़ी घुलनी शुरू हो गई है और, और चाशनी का रंग बदलना भी शुरू हो गया है, क्योंकि ऊपर से बहुत सारा जो मैल है, उसका जो स्कम है वो बहुत सारे निकल गए हैं। और ये एक लंबा प्रोसेस है, ये चलता रहेगा और इसमें 2-3 बार दूध डाला जाएगा, फिर उसके ऊपर से झाग निकाली जाएगी, ये तो चलता ही रहेगा। तब तक चलिए हम अपना छेना देख लेते हैं। ये देखिए, ये आ गया है छेना जो हमने वहाँ के लोकल सप्लायर से लिया है। मैं उसका नाम और कॉन्टैक्ट नंबर दे दूँगी, अगर आप चाहें तो उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये छेना हमारा निकल रहा है। इसे इस तरह से देखिए, मसलिन क्लॉथ यही है जिसे हम पनीर क्लॉथ भी कहते हैं। मसलिन क्लॉथ में उसे डालकर और इस, इस तरह से देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से दबाकर, उन्हें आइडिया है कि rasgulla बनाने के लिए कितना पानी निकालना है, तो उस हिसाब से वो पानी को निकाल कर हमें देंगे। ये देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, इसे इस तरह से बड़े से साफ़ सुथरे देग में दे दिया गया है। ये देखिए, बिल्कुल ये उनकी टेस्टिंग चल रही है, बिल्कुल सही है कहा रसगुल्ले बनाने के लिए। तो मैंने सोचा मैं भी आपको दिखा दूँ। ये देखिए, मैं इस तरह से एक बॉल बनाकर आपको दिखा रही हूँ। बिल्कुल अच्छी तरह से बॉल बन जा रहे हैं, ना तो बहुत हार्ड है और ना बहुत सॉफ्ट। और ये देखिए, ये है टोटल छेना 38 केजीज़ यानी कि 38 किलो। और ये है छेना सप्लायर मिस्टर मनीष। तो चलिए अब चलते हैं मेन प्रोसेस की तरफ, और वो है छेने के बॉल्स बनाने। छेने के बॉल्स बनाने के लिए छेना में कुछ चीज़ें मिलाई गई हैं, जैसे थोड़ा सा बिल्कुल मैदा और सोडा, लेकिन कितना मिलाया गया है चलिए उनके ही ज़ुबान से सुनाती हूँ।
तो नहीं तो दिखाइए कहाँ है आपका मैदा और सोडा।
सनफ्लावर।
ये रहा मैदा।
क्या क्या? अच्छा, रुकिए रुकिए रुकिए।
रुको रुको ना, हड़बड़ावे तो बहुत।
हाँ, ये है मैदा जो भैया जी इसमें डाल रहे हैं। और हाँ, ये है अरारोट पाउडर।
सनफ्लावर। न सनफ्लावर।
अच्छा, सनफ्लावर अरारोट पाउडर। हाँ
हाँ।
नहीं, कॉर्नफ्लावर।
हाँ कॉर्नफ्लावर।
हाँ। और ये क्या है? मीठा सोडा। अच्छा, ये रुके रुके, ये है इलायची का पाउडर जिसे छिलके के साथ पीसा है ना, सिर्फ पीसा है?
इलायची डस्ट छिलके के साथ।
छिलके के साथ पीसा हुआ है। अच्छा ठीक है।
हाँ, यही रंग बोला लो तो अभी।
अच्छा नहीं, इसमें कितना में कितना कितना छेना में आपने कितना मैदा यूज़ किया?
एक किलो छेना में पचास ग्राम मैदा।
रुकिए, बोले बोलिए फिर से।
एक किलो छेना में पचास ग्राम मैदा।
एक किलो छेना में पचास ग्राम मैदा और हम्म और सोडा कितना डालेंगे आप बताइए।
ये मिस्त्री का फ़ोटो लो। बोलिए सोडा कितना डाल लो?
पाँच ग्राम एक ग्राम।
दो चुटकी।
अरे दो चुटकी हो गए ग्राम कितना बड़ी होते है?
अच्छा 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 एक एक किलो हाँ दो
एक किलो छेना में दो चुटकी चुटकी से दो चुटकी।
एक ग्राम।
दो चुटकी अच्छा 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 ग्राम में बोला जाए तो भैया जी बता रहे हैं कि हाँ एक ग्राम या या दो ग्राम ज़्यादा से ज़्यादा।
ग्राम। जी। एक ग्राम एक ग्राम।
अच्छा एक ग्राम एक किलो में एक ग्राम। तो आपके पास अभी जो ये कितना है पाँच किलो।
नहीं सात किलो।
ये सात किलो छेना आप अभी बना रहे हैं अभी प्रोसेस में आप सात किलो टोटल आप कितना बनाएँगे?
अड़तीस किलो छेना बनाएँगे और पंद्रह किलो खोआ का।
हाँ पंद्रह किलो खोआ। तो अड़तीस किलो में कितने पीसेस पीस कितना निकलेगा या कितना किलो rasgulla बनेगा टोटल?
आठ आठ सौ पीस आठ सौ व्हाइट वाला निकलेगा आठ सौ ब्लैक वाला।
अच्छा ठीक है चलिए प्रोसेस कीजिए प्रोसेस में दिखाऊँगी चलिए।
चलिए अब बढ़ते हैं दूसरे प्रोसेस की तरफ और वो है छेने को गूंदना। ये एक rasgulla बनाने का बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रोसेस है। आपने देखा भी होगा कई बार इसे कि, किस तरह से हाथों की जो हथेलियाँ होती हैं ना हमारी नीचे की तरफ, उसके त, उसकी सहायता से ही इस तरह से इसे मला जाता है। तो देखिए मैं पूरे डिटेल में आपको दिखा रही हूँ। ये जो भैया जी हैं ये पूरा मलकर अच्छी तरह से हमें प्रोसेस दिखा रहे हैं। ये देखिए छेने का मलना हो गया, यानी छेने को मसलना हो गया। अब इसे गूंदा जा रहा है। मसलने के बाद ना छेना अपने आप से ही बिल्कुल इस तरह से नीड होना शुरू हो जाता है। बस उन्हें आइडिया है बिल्कुल अच्छी तरह से। और देखिए एक बार मलने के बाद इस तरह से रोटी की तरह से लोइयाँ तोड़नी शुरू हो गई हैं। ये देखिए बिल्कुल आसानी से। इन्हें आज बहुत सारे रसगुल्ले बनाने हैं। आपने सुना 800 रसगुल्ले बनेंगे सफ़ेद और 800 रसगुल्ले बनेंगे काले। मैं आज आपको सिर्फ सफ़ेद रसगुल्ले का ही प्रोसेस दिखा रही हूँ। तो इसमें इन लोगों को पूरी टीम की ज़रूरत होती है। आप देखेंगे 4-5 लोग बिल्कुल मिलकर रसगुल्ले बनाते हैं।
एक खाइए कितना बड़ा ले रहे हैं हाँ। भैया जी कितना बड़ा बना रहे हैं मैं आपको दिखाऊं अपने हाथ में उठाकर। ये देखिए छोटी सी बॉल की साइज़ का है जिसे आप इस तरह से ये देखिए मेरे हाथ में देखिए आपको साइज़ का अंदाज़ा लग जाएगा। ये देखिए इस तरह से इस तरह से सभी गोलों कर बनाकर तैयार कर लिया जाएगा।
ये लीजिए, जैसा मैंने बताया सभी लोग मिलकर, आप देख पा रहे हैं चार लोग हैं, चारों मिलकर ये बॉल्स बनाने का काम कर रहे हैं ताकि फटाफट से हो जाए। जब बहुत सारे लगभग डेढ़ सौ दो सौ बॉल बन जाएंगे तब इन्हें ये चाशनी में डालेंगे। ये देखिए सभी बातें करते हुए आराम से रसगुल्ले बना रहे हैं।
रियली मैंने ना बहुत एंजॉय किया, इन्हें बनाता हुआ देखकर मैंने एंजॉय किया और बहुत कुछ सीखा भी। आज सचमुच आप भी बहुत कुछ सीख जाएंगे, सारे tips and tricks आपके हलवाई वाले जो होते हैं ना वो सारे सीख जाएंगे। और फिर आप जब रसगुल्ले बनाएंगे ना, आपके भी रसगुल्ले बिल्कुल हलवाई के जैसे बनेंगे, बिल्कुल सॉफ्ट, नरम, रसीले। ये देखिए बहुत सारे रसगुल्ले अब हो गए हैं तैयार। देखिए बहुत ही अच्छे, इस तरह से देखिए मैं फिर दिखा रही हूँ, बिल्कुल फटे नहीं हैं। और ये ना रस में जाने के बाद इससे दो गुने साइज़ के हो जाएंगे। तो चलिए देखते हैं अब चाशनी का क्या हाल है एक घंटे के बाद। ये देखिए एक घंटे के बाद चाशनी उबल उबल कर और उसका मैल काटते काटते बिल्कुल शाइनी हो गई है, ये देखा आपने, और बिल्कुल क्लियर हो गई है। अब इसमें आपको मैल दिखाई नहीं दे रहा है बिल्कुल। और उसमें देखिए पानी को बैलेंस करने के लिए बीच बीच में थोड़ा थोड़ा ठंडा पानी मिलाया जा रहा है। और उसकी कंसिस्टेंसी चेक करने के बाद उसमें डाले जा रहे हैं वो जो छेने का बॉल मैंने दिखाया ना आपको, बिल्कुल ये देखिए वो है गुल्ले, और रस में जाने के बाद बनते हैं वो रसगुल्ले। ये देखिए बहुत सारे रसगुल्ले, मैंने कहा ना कम से कम डेढ़ सौ दो सौ रसगुल्ले एक बार में बनाए जाते हैं। ये देखिए लगभग 200 रसगुल्ले इसमें डाल दिए गए हैं। और थ्रू आउट प्रोसेस मैंने जैसा बताया कि बिल्कुल वो हाई फ्लेम पर रहेगी और साथ में इन्होंने डाला है मैदे का घोल। ये बिल्कुल नया चीज़ है मेरे लिए, बिल्कुल नई चीज़ है मेरे लिए। मैंने जब इनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि इससे वो झाग बनती रहेगी और पूरे रसगुल्ले रस में बिल्कुल डूबे रहेंगे। तो ये एक अच्छी ट्रिक है। ये देखिए बिल्कुल हाई फ्लेम पर उबलता हुआ, बिल्कुल हाई फ्लेम पर। ये देखिए दूसरी बार भी ये मैदे का घोल डाला गया है। एक जग पानी में, जो उनके हाथ में आप देख रहे हैं, एक जग पानी में सिर्फ एक बड़ा चम्मच मैदा डालकर उसे घोलकर उसके ऊपर डाला गया है और इसे अब आधे घंटे के लिए ढक दिया जाएगा। ये देखिए आधे घंटे तक ढककर वो रसगुल्ले उबलते रहेंगे अंदर में। ये देखिए आधे घंटे के बाद, बिल्कुल आधे घंटे के बाद देखिए रसगुल्ले लगभग तैयार हैं। इन्हें अभी निकाला नहीं जाएगा, लगभग 10 से 15 मिनट इसे अब खुले आंच पर, यानी बिना ढक्कन के खुले आंच पर, बिल्कुल तेज़ आंच पर इस तरह से चम्मच की सहायता से घुमा घुमा कर ऊपर का नीचे और नीचे का ऊपर किया जाएगा। और साथ में थोड़ा थोड़ा ठंडा पानी, देखिए ऊपर से थोड़ा थोड़ा, बिल्कुल एक एक चम्मच, दो दो चम्मच इस तरह से ठंडा पानी डाला जा रहा है। ये देखिए इस तरह से घुमा घुमा कर रसगुल्लों को नीचे के ऊपर और ऊपर के नीचे किए जाते हैं। उन्हें रस से बाहर नहीं निकालना होता, बस उसी में अंदर बहुत सावधानी से इस तरह से घुमाते रहना होता है और झाग ऊपर बनी रहनी चाहिए और रसगुल्ले पूरे ढके होने चाहिए। ये बहुत ही खास ट्रिक है जो उन्होंने हमें बताई कि रसगुल्ले आपके इस तरह से ढके होने चाहिए। और देखिए इस तरफ दूसरे बैच के लिए वो बॉल्स रेडी हो रहे हैं और ये जो बैच है ये बैच अब होने ही वाले हैं।
ये लीजिए, उबलते उबलते अब रसगुल्लों को निकालने का टाइम आ गया है, उनकी चेकिंग चल रही है। ये देखिए, ये देखिए, बिल्कुल अब निकाले भी ऐसे नहीं जाएंगे, उसकी भी अलग ट्रिक है हलवाइयों की। ये देखिए, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी, आज कुछ भी छुपा नहीं रहेगा। ये देखिए, ये दूसरी तरफ नीचे आप देख रहे हैं दो अलग देग लिए गए हैं और उसमें मिलाई जा रही है गरम पानी। जी हाँ, गरम पानी। आपने अभी तक ठंडा पानी सुना होगा ना, आज मैं बता रही हूँ कि उसे जो निकाले जाएंगे उसमें डाला जा रहा है गरम पानी। ये देखिए, ये दो दो तीन तीन जग दोनों देग में, यानी नीचे जो निकाले जा रहे हैं, ये दो अलग जगहों पर निकाले जाएंगे ताकि रसगुल्ले जो हैं उन्हें आराम से हिलने डुलने के लिए प्लेस मिले। एक ही जगह बहुत रसगुल्ले नहीं डाले जाते। ये देखिए, और उन पानी में, यानी उस पानी में, वो जो गर्म पानी मैंने दिखाया उसमें डाला जा रहा है हाइड्रो। ये हाइड्रो किसके लिए है, जब मैंने पूछा तो उन्होंने हमें बताया कि इस हाइड्रो से जो चाशनी है ना वो और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएगी, जो भी थोड़ी बहुत मैल बाकी है वो सारा जो है वो ख़त्म हो जाएगा और रसगुल्ले बिल्कुल स्पॉन्जी फूले फूले पानी में रहेंगे, वो पिचकेंगे नहीं, जिसे हम कहते हैं कि वो छोटे से हो जाते हैं ना, पिचक जाते हैं, वो नहीं होंगे, बिल्कुल रसगुल्ले अपनी शेप बरकरार रखेंगे। और देखिए पानी में अब डाली जा रही है ऑलरेडी बनी हुई चाशनी, बिल्कुल पतली एक तार की चाशनी उन्होंने बना के रखी थी और उसे पानी में इस तरह से मिलाया जा रहा है। यानी नीचे पानी और चाशनी की पतली घोल रेडी हो गई है जिसमें हाइड्रो मिलाया हुआ है। अब देखिए ये रसगुल्ले बिल्कुल तैयार हैं, निकलने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। ये देखिए, पहले दो रसगुल्ले डालकर देखे जा रहे हैं कि क्या हाल है, यानी वो तैर रहे हैं या नीचे बैठ रहे हैं या वो छोटे हो जा रहे हैं, क्या हो रहा है, उनकी टेस्टिंग हो रही है। और जब ये टेस्ट में पास हो गए, जी हाँ, रसगुल्ले बिल्कुल सही हैं, बिल्कुल अपनी शेप को देखो इन्होंने बरकरार रखा है, तब अब इसमें सारे रसगुल्ले डाले जा रहे हैं। ये देखिए सारे रसगुल्ले निकाले जा रहे हैं। ये देखिए बिल्कुल, ये देखिए आप झाग देखिए, रसगुल्लों को स्पॉन्जी करने का यही है कि जहाँ वो रसगुल्ले उबलते हैं ना, वहाँ पे बिल्कुल झाग थ्रू आउट प्रोसेस बनी रहनी चाहिए। ये देखिए, इसलिए मैंने मैंने कहा कि रसगुल्ले जो निकाले जाएंगे ना, उसकी भी एक अलग ट्रिक है, एक ख़ास ट्रिक है, वो भी मैं आपको आज पूरा डिटेल दिखा दूँगी। जो मैंने सीखा, मैं चाहती हूँ कि वो आप सब भी सीख जाएं और आपके रसगुल्ले भी बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी बने और बहुत ही ज़्यादा अच्छे बने। ये देखिए, ये धीरे धीरे ये दूसरी तरफ बैच में रसगुल्ले रेडी हो रहे हैं, यानी जब ये चाशनी खाली हो जाएगी, यानी इससे रसगुल्ले निकाल लिए जाएंगे, तो वो जो दूसरी बैच रेडी हो रही है वो उसी चाशनी में डाल दी जाएगी। बस ये देखिए हमारे रसगुल्ले हैं बिल्कुल तैयार। लगभग 200 पीस rasgulla है जो उन्होंने हमें बताया कि ये 200 पीस rasgulla है बिल्कुल तैयार। इसे गरम-गरम नहीं खाई जाएगी, इसे 8 से 10 घंटे ठंडे होने के लिए टाइम दिया जाएगा और उसके बाद ही इसे खाया जाएगा। ये देखिए ये पूरा rasgulla है। अब मैं आपको इसका स्पॉन्जीनेस दिखाती हूँ। ये लीजिए, ये बिल्कुल मेरे हाथों में देखिए इसकी स्पॉन्जीनेस ज़बरदस्त है, बहुत ही अच्छे रसगुल्ले बने हैं बिल्कुल। ये देखिए, है ना शानदार रसगुल्ले बिल्कुल। चलिए मैं इसे आपको प्लेट करके दिखाती हूँ बिल्कुल देसी अंदाज में। मैं बिहार में हूँ, अपने गांव में हूँ, सुल्तानगंज में हूँ, वहाँ पर कैसे रसगुल्ले बनाए जाते हैं वो मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए ये बिल्कुल देसी अंदाज़ में सर्व हो गए हैं, लेकिन कितने स्पॉन्जी हुए हैं। अगर इसे चम्मच पर ली जाए तो वो चम्मच पर कैसी आती है वो देखना तो बनता है। तो चलिए फटाफट से दिखाती हूँ कि ये रसगुल्ले हमारे चम्मच पर कैसे आए हैं। ये देखिए, है ना ज़बरदस्त। ओ हो हो, मन हो रहा है ना कि मुंह में लूँ और गल्प गल्प कर जाऊँ। ये देखिए बहुत ही अच्छे रसगुल्ले बने हैं, बहुत ही टेस्टी रसगुल्ले बने हैं। तो ये रसगुल्ले बहुत ही अच्छे बने हैं और अगर आप भी चाहते हैं, अगर आप उस इलाके में रहते हैं तो आप कांटेक्ट करने के लिए मिस्टर शत्रुघ्न पंडित से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ये इनकी फ़ोटो है और उनका कांटेक्ट नंबर भी नीचे दिया हुआ है। तो चलिए आप मुझे कमेंट करके बताइए आपको मेरी ये वीडियो आज की कैसी लगी। Thank you for your time. Bye bye.